डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम कंप्लीट करेंगे जो हमारी Exercise है 7.5 क्लास नाइन्थ NCERT मैथ में ऑप्शनल Exercise है ये। तो इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ABC is a triangle, locate a point in its in the interior of ABC। अब ABC एक ट्रायंगल है हमारे पास, हमें क्या करना है, एक इंटीरियर में इसके अंदर कहीं पर एक पॉइंट लोकेट करना है। कैसा point? Which is equidistant from all the vertices of ABC. For example this is A, B and C. ऐसा पॉइंट इसके अंदर हमें, अ, फाइंड आउट करना है जो ए से भी, बी से भी और सी से भी इक्विडिस्टेंट मींस इक्वल डिस्टेंस पे हो। अब ऐसा पॉइंट जब हम वर्टिसेस से फाइंड करते हैं तो हम बोलते हैं सरकम सेंटर। इस पॉइंट को क्या बोलते हैं? सरकम सेंटर। सरकम सेंटर ये हमें फाइंड आउट करना है, circumcentre, the point which is equidistant from all the vertices. ठीक है, तो अब इसको कैसे फाइंड आउट करते हैं, चलिए मैं इसकी स्केल और पेंसिल का यूज करके कंस्ट्रक्शन करके दिखाता हूं आपको।
मैं पेंसिल का यहाँ पर यूज़ करूँगा तो, तो कुछ इस तरह से आपने ध्यान रखना है। ठीक है, तो ये हमारी ट्रायंगल प्रिपेयर हो चुके हैं ए बी सी। अब हम इसका सरकम सेंटर जब प्रिपेयर करेंगे तो हमें चाहिए कंपास। अब इसमें आपने पेंसिल जो है वो यूज़ करनी है और इसके बाद सबसे पहले आप क्या करेंगे, ए से सी तक हमारी जो लाइन है इसका बाइसेक्टर हमें ड्रॉ करना है। तो हम हाफ से ज़्यादा कंपास को ओपन करेंगे, हाफ से ज़्यादा इस तरह से, और एक कट हम इस तरफ लगाएंगे और एक इस तरफ लगाएंगे। ठीक है, और सेम आपने ए से लगा देना है इसका क्रॉस, यहाँ पे भी क्रॉस करना है इसको, इधर भी। ठीक है, तो ये क्रॉस करने से जो हमारा पॉइंट बनेगा वो हमारा होगा एसी का बाइसेक्टर। क्लियर है, इस तरह से ये हमारा एसी का बाइसेक्टर बनेगा। इसी तरह से हमें अनदर टू लाइंस का भी बाइसेक्टर प्रिपेयर करना है। इधर कट लगाएंगे और एक लगाएंगे हम इस तरफ, सेम बी से आपने लगा देना है, दोनों ही तरफ आपने लगा देना है डियर स्टूडेंट्स। जब आप इस लाइन से बनाएंगे तो ये हमारा बी सी का आ जाएगा बाइसेक्टर। हम प्रिपेयर कर रहे हैं इन सेंटर, जो कि हमारे सभी वर्टिसेस से इक्विडिस्टेंट हो, ऐसा पॉइंट। ठीक है, तो अब हम ए बी का बनाएंगे इस तरह से, ए बी का बनाने के लिए ए से और बी से आपको जो है वो लगाना है। तो हम जो है इसको ज्वाइन करते हैं। तो जहाँ पर ये तीनों ही लाइनें हमारी ज्वाइन कर रही हैं, जहाँ पर ये पॉइंट जो होगा ये हमारा ओ पॉइंट, ये हमारा ऐसा पॉइंट है जो ए से, बी से और सी से तीनों से ही इक्विडिस्टेंट है और इसको हम बोलते हैं सरकम सेंटर, जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया है। ठीक है,
स्टेटमेंट में देखते हैं students, in a triangle locate a point in its interior. फिर से हमें एक ट्रायंगल लेना है जिसके इंटीरियर में हमें एक पॉइंट लोकेट करना है which is equidistant from all the side of triangle, जो सभी साइडों से इक्विडिस्टेंट हो। इक्विडिस्टेंस मींस फिर से वही कि इक्वल डिस्टेंस पे हो सभी साइडों से। अब इस बार बोले सभी साइडों से, दैट मीन्स ये साइड है, इससे भी, इस साइड से भी और इस साइड से भी। फॉर एग्जांपल हम इसको लेते हैं ए बी सी, तो क्या होना चाहिए, वो पॉइंट ए बी से, बी सी से और ए सी से, तीनों से इक्विडिस्टेंट हो, बीच में ऐसा पॉइंट हमें फाइंड आउट करना है। और इस तरह के पॉइंट को बोलते हैं बेटे incentre. क्या बोलते हैं, incentre. पिछले वाला जो क्वेश्चन था उसमें था सरकम सेंटर, जो वर्टिसेस से इक्विडिस्टेंट पे हो, और incentre क्या होता है, जो साइड से इक्विडिस्टेंट पे हो। ठीक है, और ये कैसे बनता है, ये एंगल बाइसेक्टर का यूज करके बनता है। ठीक है, angle bisector that means
incentre जब ड्रॉ करना है तो आपको एंगल्स को बाइसेक्ट करना होता है डियर स्टूडेंट्स, एंगल को। तो एंगल को बाइसेक्ट करने के लिए पहले आपने कंपास को ओपन करना है और इस तरह से एंगल्स को नोट आउट करना है। ठीक है, जैसे यहाँ पे तीन एंगल हैं। अब incentre ऐसा पॉइंट होता है डियर स्टूडेंट्स जो तीनों ही साइडों से इक्विडिस्टेंट होता है। ठीक है, तीनों ही साइडों से इक्विडिस्टेंट होता है, उसको हम incentre बोलते हैं। अब आपको इसको बाइसेक्ट कैसे करना है, इतनी कंपास खोलो या इससे ज़्यादा भी आप ओपन कर सकते हो। जैसे मैंने यहाँ तक ओपन कर दी है तो कोई दिक्कत नहीं होगी इसमें भी। तो अगर हम इस तरह से इतनी ही कंपास से बनाते हैं तो एक कट हम यहाँ से लगाएंगे, दूसरा यहाँ से, और इसको हम ज्वाइन कर देंगे। ठीक है, इसको हमें इस तरह से ज्वाइन कर देना है। ये हमारा एंगल बाइसेक्टर बन रहा है। सेम वे में हम यहाँ से प्रिपेयर करते हैं। एक कट हमारा इस तरफ होगा, ये तो पूरा पूरा इसके ऊपर ही आ जाएगा मुझे लग रहा है। ठीक है, तो यहाँ से हम इसको ज्वाइन कर देते हैं। सेम वे में हम इसका बाइसेक्टर बना देंगे। मतलब एंगल के दोनों ही सिरों से आपने आर्क जो है वो यूज करनी है।
ठीक है, तो जहाँ पर ये तीनों ही हमारी लाइनें मीट कर रही हैं, this is the point, this is the point O. ठीक है, तो ये हमारा incentre, इसको हम बोलते हैं incentre, जो कि सॉरी incentre, जो कि हमारी हर एक लाइन से इक्विडिस्टेंट है, बराबर दूरी पर अवेलेबल है।
थर्ड क्वेश्चन में देखते हैं स्टूडेंट्स, इसकी स्टेटमेंट को पहले समझते हैं। In a huge park people are concentrated at 3 points A B and C, मतलब तीन जगहों पर लोग इकट्ठा हुए हैं, ये बहुत बड़ा पार्क है। तो हमने इन पॉइंट्स को लिखा है A B C. A point है where there are different slides and swings for children. A ऐसा पॉइंट है जहां पर अलग-अलग तरह के स्लाइड्स और स्विंग्स, झूले बने हुए हैं चिल्ड्रंस के लिए। B near which a man made lake is situated. B के पास है मैन मेड लेक बना हुआ है जहां पर लोग इकट्ठे हैं। और थर्ड है which is near to a large parking and exit, यहाँ पर पार्किंग और एग्जिट का प्लेस है। तो क्या होता है, where should an ice cream parlour be set up so that maximum number of person can approach it. मतलब एक आइसक्रीम वाले को अपना पार्लर लगाना है तो वो कहाँ पर लगाए कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग हर जगह से उसके पास पहुँच सके, मतलब सबको इक्वल डिस्टेंस पड़े। तो अब देखो अगर हम इनको ज्वाइन करते हैं तो ये एक ट्रायंगल बनेगी ना, तो ये हमारे पास आएगी एक ट्रायंगल। अब ट्रायंगल के वर्टिसेस से इक्विडिस्टेंट पॉइंट को हम क्या बोलते हैं, सरकम सेंटर। मैंने बताया था आपको क्या बोलते हैं, सरकम सेंटर। तो हमें इस केस में क्या फाइंड आउट करना है, हमें इस केस में सरकम सेंटर फाइंड आउट करना है। सरकम सेंटर फाइंड आउट करना मैंने आपको फर्स्ट क्वेश्चन में भी सिखाया है। आप लोग कैसे फाइंड आउट करोगे, आप लोग करोगे इन लाइंस को बाइसेक्ट। ठीक है, जैसे इसको बाइसेक्ट करना है तो हाफ से ज़्यादा कंपास को ओपन करके एक कट ऊपर एक कट नीचे, फिर इधर से इस कट को आप लोग काटेंगे और इसको ज्वाइन कर देंगे। ठीक है, सेम वे में इस लाइन का बाइसेक्टर जब आप बनाएंगे, एक कट ऊपर एक कट नीचे, और इस तरह से इसको भी आप ज्वाइन करेंगे। और इस लाइन का बाइसेक्टर भी आपको इसी तरह से बना देना है। तो जहां पर ये तीनों मीट कर रहे हैं ये पॉइंट हो जाएगा हमारा O point which is equidistant for from A B and C. तो हम क्या लिखेंगे, ice cream parlour should be at O and O is the point which is equidistant from A B C, so maximum number of people can approach O. ठीक है, तो इस तरह से कंस्ट्रक्शन आपने बेटा करके दिखानी है। ये कंस्ट्रक्शन मैंने आपको रफली करके दिखाई है, आप जैसे हमने फर्स्ट क्वेश्चन में किया है बिल्कुल एज इट इज वैसे ही आपने डायग्राम प्रिपेयर करना है।
देखते हैं स्टूडेंट्स,
Complete the hexagonal and star shaped rangolis. दो तरह की रंगोलीज हैं, हेक्सागोनल मैंने ड्रॉ की हुई है, स्टार इसके बाद ड्रॉ करूंगा, पहले एक पार्ट को कंप्लीट कर लेंगे हम। By filling them as many equilateral triangles of side 1 centimetre as you can.
Count the number of triangles in each case, मतलब हमें ये बताना है कि ह-, इस केस में हम इसके अंदर कितने इक्विलेटरल ट्रायंगल बना सकते हैं with side 1 centimetre. Uh, which has more triangles, तो इसमें हेक्सागन में और स्टार शेप में किसमें ज़्यादा ट्रायंगल बनेगी वो भी हमें बताना है। तो इस केस में हम क्या करेंगे बेटे, पहले तो हमें क्या करना है, नंबर ऑफ ट्रायंगल जब फाइंड आउट करनी है तो हम क्या करेंगे, एरिया का यूज करेंगे। Total area divided by area of one equilateral triangle with 1 centimetre side, तो वो हमारी नंबर ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल आ जाएंगी। तो हम पहले निकालते हैं area of, area of hexagon, area of hexagon with side 5 centimetre. तो क्या होता है इसका फॉर्मूला है 6 into root three by four A square. ये हमारा फॉर्मूला है हेक्सागन का, आप भी नोट डाउन कर सकते हैं इसको। तो 6 into root three, root three as it is by four as it is, A square, A side हमारी है 5, तो हम यहाँ लिखेंगे 5 स्क्वायर, ठीक है। तो इसको आप चाहो तो कैंसिल भी कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन कैंसिल ना करने का भी फायदा है हमें, क्योंकि जब इक्विलेटरल ट्रायंगल का लेंगे तो root three by four as it is आ जाएगा। तो ये बन गया हमारा six root three by four into twenty five, ठीक है। ये बन गया हमारा, अ, area of hexagon centimetre square. अब area of one equilateral triangle, area of equilateral triangle को मैं शॉर्ट में लिख देता हूँ, equilateral triangle with side 1 centimetre. तो इसका एरिया क्या बनेगा, root three by four A square इसका फॉर्मूला होता है। तो that is root three by four, A है 1, तो 1 को अगर आप रखोगे तो 1 का स्क्वायर तो 1 ही होता है, तो ये आ गया रूट थ्री बाई फोर। अब हम निकालेंगे number of triangle, number of triangle और इक्विलेटरल भी आप यूज कर सकते हो। नंबर ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल कैसे आएगा, large area that is 6 into root three by four into twenty five divide by root, oh sorry, divided by root three by four, ठीक है। अब रूट थ्री बाई फोर से root three by four cancel हो जाएगा, तो दैट इज ट्वेंटी फाइव सिक्स जा वन फिफ्टी, ठीक है। तो ये हमारी ट्रायंगल आ गई कि हेक्सागोनल जो हमारी शेप है उसके अंदर कितनी ट्रायंगल है, 150। तो मैं यहाँ पे नोट डाउन कर देता हूँ, अ, number of triangle in hexagon 150। First वाली शेप में हमारी 150 आ गई। अब इसको मैं इरेज करके सेकंड करता हूँ, तो उम्मीद है आपको यहाँ तक समझ आ गया होगा। नेक्स्ट वाला जो हमारा डायग्राम है वो है हेक्सागन का, डियर स्टूडेंट्स। तो आप अपने मैथ में स्टेटमेंट देख सकते हैं। अ, यहाँ पर मैं इसको इरेज करता हूँ एक मिनट के लिए।
अब हमें स्टार प्रिपेयर करना है, यहाँ पे क्या प्रिपेयर करना है, स्टार। तो स्टार के लिए भी सेम लॉजिक हम इस्तेमाल करेंगे डियर स्टूडेंट्स। तो स्टार है हमारा कुछ इस तरह से, आप भी इस मेथड से प्रिपेयर कर सकते हैं स्टार को। पहले एक ट्रायंगल बनाओ, फिर इसकी रिवर्स ट्रायंगल यहाँ पर बना दो, ठीक है। तो इस तरह से आप इजीली स्टार बना सकते हैं। देखो हमारा स्टार बन गया ना, तो एक ट्रायंगल मैंने ऐसे बनाई और एक रिवर्स बना दी। अब इसकी साइड्स फाइव फाइव सेंटीमीटर है, ये वाली यहाँ पे हमें फाइव दिया गया है। तो अब हम इसमें कैसे निकालेंगे डियर स्टूडेंट्स, सबसे पहले तो आप देखें ये हमारा स्टार है और इसमें स्टेटमेंट में दिया गया है विच हैज़ मोर triangles, हमें बताना है कि किसमें ज़्यादा triangles बनेंगे। तो अब आप देखें कि कैसे हम इसका एरिया निकालेंगे। तो स्टेटमेंट हमने यहाँ पे बना ली है। तो एरिया डियर स्टूडेंट्स कैसे निकलेगा इसका, सबसे पहले तो आप देखो ये जो अंदर वाली शेप है ये हमारी हेक्सागन ही है। ये जो अंदर वाली जिसको मैं डार्क कर रहा हूँ, तो ये एक हेक्सागन ही बन रहा है ना, है ना। तो इसका एरिया सिक्स मल्टीप्लाई, अ, क्योंकि इसके अंदर देखो अगर आप ऐसे बनाओगे ना, वो एरिया का formula six multiply root three by A क्यों होता है, क्योंकि एक हेक्सागन में one two three four five six, six equilateral triangle बनती। अब टोटल हम देखते हैं कितनी बननी है। देखो one two three four five six, six यहाँ पे, seven eight nine ten eleven twelve, तो टोटल कितनी इक्विलेटरल ट्रायंगल बन रही है इसमें, ट्वेल्व, और सबकी साइड कितनी है फाइव। तो हम यहाँ पे लिखेंगे total area, total area of star is equal to twelve multiply area of one equilateral triangle that is root three by four A square. तो ये बन जाएगा twelve into root three by four, A है फाइव तो फाइव का स्क्वायर हो जाएगा ट्वेंटी फाइव। ठीक है, अब इसको मैं कैंसिल नहीं कर रहा हूँ फिर से, क्यों, क्योंकि हमारा इक्विलेटरल ट्रायंगल जब वन सेंटीमीटर वाली हम लेंगे तो क्या आएगा, area of equilateral triangle with one centimetre side, तो इसका होता है root three by four A square, A है वन तो ये आ गया root three by four centimetre square. ठीक है, तो फिर से हम निकालेंगे number of triangle, number of triangles is equal to total area जो हमारा है twelve root three by four into twenty five divide by root three by four. इसको आप कैंसिल कर देंगे तो ये आ जाएगा ट्वेल्व इंटू ट्वेंटी फाइव, तो ये आ जाएगा थ्री हंड्रेड। तो अब देखो इसमें थ्री हंड्रेड है और हेक्सागन में कितनी थी, हेक्सागन में थी हमारे पास, हेक्सागोनल में 150। तो किस में ज़्यादा है? स्टार शेप में ज़्यादा है, ठीक है। तो हम इसमें लास्ट वाले क्वेश्चन का आंसर देंगे, star shape has more equilateral triangle of side 1 centimetre, ठीक है। तो डियर स्टूडेंट्स, ये थी आपकी Exercise 7.5। तो हमारे फर्स्ट 8 चैप्टर जो हैं ऑलरेडी कंप्लीट हो चुके हैं, और भी नए नए वीडियोस आपको देखने को मिलते रहेंगे। 9, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ तक का मैथ हम अपने चैनल पर, अ, पूरा कंप्लीट करवाएंगे, तो देखते रहिए और जुड़, जुड़ते रहिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।